अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? चलें जी, आज मैं आपको कुछ ऐसे डिज़ाइन होते हैं, कुछ प्रिंट ऐसे होते हैं जिनको हम काट के अगर हम नीचे की तरफ कर दें तो वो ज़्यादा डिज़ाइन खूबसूरत बन जाते हैं और ऊपर नीचे करने से थोड़ी सी designing भी बन जाती है और खूबसूरती भी आ जाती है। जैसे कि मैं आपको ये एक प्रिंट दिखा रही हूँ कि ये बैक साइड है, बैक साइड के ऊपर ऊपर की तरफ है और नीचे जो है, नीचे ये बिल्कुल देखें सादा है और इस सादा के नीचे ये वाला बॉर्डर था जो ये नीचे यहाँ अटैच हुआ हुआ था, इस तरह से ये अटैच हुआ हुआ था जो मैंने कट कर दिया है। अब इस cutting cutting करने की वजह असल में ये थी कि ये जो ऊपर की तरफ इतना बड़ा प्रिंट है इसको मैं नीचे की तरफ लेके जाऊंगी। ये जैसे आपको ये नज़र आ रहा है इसमें ये ये बैक साइड है, बैक साइड पे ये ऊपर की तरफ आया हुआ है। जब हम इससे मोंडे की cutting करेंगे तो ये मोंडों की cutting से ये सारा प्रिंट जो है ये रिमूव हो जाएगा, यानी वेस्ट हो जाता है। तो उस चीज़ को मैंने ख़त्म करने के लिए कि मैं इसे ऊपर की जगह मैं इसे नीचे कर दूं, मैंने ये नीचे से यहाँ से कट किया है, दामन को बॉर्डर अलग कर दिया और इस चीज़ को अलग कर दिया और इस चीज़ को मैं पलट दिया। ये चीज़ मैंने ऊपर मोंडे की तरफ कर दी है, यहाँ से मैं तीरे की cutting करूँगी और इस चीज़ को मैं नीचे की तरफ ले आई। ये देखें, अब मैं इसे पलट दिया। ये पलटने के बाद इस shirt की जो लेंथ थी वो 41 है, तो ये 41 की वजह से 41 की वजह से ये चीज़ जो थी ये लंबी थी। जब हम इसके साथ इसको अटैच कर रहे थे तो ये ऑलरेडी यहाँ इतना चौड़ा सादा सादा कपड़ा था, यहाँ पे काफ़ी चौड़ा सादा कपड़ा था जिसको मैंने कट करके रिमूव कर दिया। और जब मैं इसको इसके साथ अटैच करूंगी तो ये टोटल लंबाई जो होगी इसकी 42 हो जाएगी। ठीक है, इस तरह से करने से अब ये देखें बैक साइड के दामन के ऊपर ये प्रिंट आ जाता है। ये जो चीज़ आई है ये दामन के ऊपर आ गई इस तरह से। फ्रंट पे जो है, फ्रंट पे ये काफ़ी ज़्यादा प्रिंट था, ये देखें फ्रंट पे ये काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा print print है और इसके ऊपर यहाँ साइड से इस तरह की ये पट्टियां निकली हैं। ये पट्टियां, एक ये पट्टी दोनों साइड्स पे थी, एक उधर थी एक इधर थी। इसी तरह से बैक के ऊपर भी इस तरह की पट्टियां थी। ये पट्टियां जो हैं फ्रंट के ऊपर इस तरह से एक के ऊपर एक करके ऐसे लगाई जाएंगी, ये ऐसे, जैसे कि इस प्रिंट में आपको नजर आ रहा है कि ये देखें ये सारी पट्टियां लगाई गई हैं। ये देखिए मैंने अब इसके ऊपर ये जो पट्टी मैंने आपको दिखाई थी ये मैंने इसके ऊपर दोनों को डबल करके यहाँ तक लगा लिया, ये दामन तक। और फिर मैंने इसके बाद इस shirt की cutting कर दी और बैक साइड भी देखो कितनी ज़बरदस्त लग रही है।
देखिए, ये देखिए बैक साइड ये सारा कुछ नीचे की तरफ आ गया, इतना ज़बरदस्त लग रहा है। और ऊपर से देखिए, ऊपर तो गर्दन पे गर्दन पे इतना बैक पे तो नहीं होता ना, बैक पे बाल वगैरह आए हुए होते हैं तो इतना अच्छा नहीं लगता जितना ये नीचे की तरफ आके अच्छा लग रहा है, खूबसूरत भी लग रहा है और ज़बरदस्त। इसकी आस्तीनें भी ये रही, ये देखिए ये वाली, देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है आस्तीन। अब इस आस्तीन को मोड़ने के लिए भी मैंने ये देखिए कितनी चौड़ी पट्टी ली है, और इसके दामन को मोड़ने के लिए भी मैंने चौड़ी पट्टियाँ उतारी हुई हैं। देखिए ये कितनी चौड़ी पट्टी है, ये दामन को मोड़ूंगी इस तरह, ये दामन वाले नीचे की तरफ लगा के इसको ऐसे चौड़ा मोड़ूंगी। और इसका गला जो बनाऊंगी इस तरह से बनाऊंगी कि उस गले के ऊपर भी ये वाली जो पट्टी, ये एक और पट्टी मौजूद है मेरे पास, उस गले को, उस गले के ऊपर मैं इस पट्टी को अटैच कर दूँ तो ये बहुत खूबसूरत। और यहाँ पे फिर टसल लगा दूँगी, देखिए कितना खूबसूरत बनेगा। जब मैं गला बना लूँगी फिर मैं आपको दिखाऊंगी ये कैसा लग रहा है। ये देखें अब कितनी खूबसूरत shirt हो गई रेडी। ये सिंपल उसी तरीके से जैसे मैंने आपको गला पहले पिछली वीडियोस में बनाना बताया था, ये उसी तरह से मैंने गला बनाया है, लेकिन थोड़ी सी ये designing की है कि ये जो पट्टी मैंने आपको अलग से सेपरेट दिखाई थी उस पट्टी को ही मैंने यहाँ पे इस गले के ऊपर, ये देखें इस गले के ऊपर मैंने अटैच कर दिया, ऊपर से किया ये सारा। फिर इसके ये सामने की तरफ ये टसल लगा दिए, टसल लगा दी और ये पट्टी पूरी ये नीचे की तरफ गई है। इसे मैंने ओपन नहीं किया, ओपन इसलिए नहीं किया कि बारीक कपड़ा होता है तो ज़रा बारीक कपड़ा फटने का और फिर यहाँ से भी ये कट हो जाता। तो ये चीज़ मैंने सिर्फ यहीं तक दिखानी थी। ये पट्टी, ये सारी पट्टी ऊपर से लगी हुई है, ठीक है। असल मकसद जो मेरा आपको दिखाने का था वो ये था कि मैंने थोड़ी सी print को आगे पीछे करके मैंने कितना खूबसूरत design किया है, वो जैसे ये। असल मकसद मेरा ये आपको बताना था कि ये देखें ये अब कितना ज़बरदस्त लग रहा है नीचे की तरफ आके। यही चीज़ ऊपर की तरफ थी तो ये यहाँ पे देखें ऊपर की तरफ वो सारी cutting में, इस जगह पे cutting में ये चीज़ ख़त्म हो जाती, ये कंधे की cutting में। तो मैंने उसे नीचे की तरफ कर दिया और नीचे की तरफ करने से ये कितना खूबसूरत लग रहा है। थोड़ी सी, थोड़ा सा अपने आप को माइंड को, माइंड में आइडिया आ जाए तो इस तरह से कर लें तो थोड़ी सी चेंजिंग से देखें खूबसूरत design बन जाता है। अब आस्तीने भी ये देखें, आस्तीने का भी एक चीज़ का ख्याल रखा करें कि अगर आप कोई भी चीज़ कर रहे हैं तो उसका सेंटर पहले वाज़ा कर लें। जैसे इसका सेंटर मैंने पहले वाज़ा किया था, सेंटर ये बना के इस्त्री करके और फिर इसकी cutting किया करें। ये एक चीज़ अहम ये पॉइंट है, ठीक है। इसके बाद अब ये सारा बन गया। ये देखिए मैंने सारी चीज़ें, अब इसको जब मैंने इसके साथ टच किया तो जो मेरे पास यहाँ पे जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको भी मैंने कट कर दिया था। फिर ये बॉर्डर को इसके साथ टच किया। अब ये बॉर्डर थोड़ा सा, क्योंकि ये थोड़ा सा हल्का कपड़ा है, यानी वेट लेस है तकरीबन, तो इसके नीचे फिर मैंने ये देखें थोड़ी चौड़ी पट्टी लगा के इसे मोड़ा है। और इसका किनारा, ये जो इसका किनारा है, इसका किनारा है इस जहाँ पे ये सिलाई लगी हुई है उस सिलाई को मैंने इस येलो के बिल्कुल ऊपर करके लगाया। अगर मैं यहाँ पे ये सिलाई लगाती तो ये सारे में धागे नज़र आते। ब्लैक, ये ब्लैक के ऊपर ये येलो धागा आता है, इसके ऊपर तो येलो ही आना था। लेकिन कोशिश क्या करें कि कोई अगर लाइन आपको मिल जाए जो सिंपल पूरी एक सीधी लाइन हो तो उसके ऊपर सिलाई लगाया करें। उससे ये होता है कि हमारा हाँ, बुरा नहीं लगता और वो कलर वाले धागे नज़र नहीं आते इस तरह से। ये देखें अब ये कितना ज़बरदस्त लग रहा है कहीं पे ये। और चौड़ी पट्टी लगाया करें। चौड़ी पट्टी खासकर गर्मियों के सूटों में, गर्मियों के सूटों में चौड़ी पट्टी लगाने से एक तो वो वेट हो जाता है उसका और उस वो खूबसूरती भी लगती है। ये देखें कितना ज़बरदस्त, मैंने इसकी थोड़ी सी बे शेप दी है, जैसे मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी आपको दिखाई थी बे कैसे बनाते हैं, ये भी थोड़ी सी बे शेप में बनाया और इसको थोड़ा सा हल्का सा स्लोप दे के ये किया। अगर मैं गहरी स्लोप देती, इसकी गहरी स्लोप, गहरी शेप देती तो मुझे ये लगाने में बहुत मुश्किल होती। ये सीधी पट्टी थी, इसमें कोई उरेब नहीं था, तब करके मुझे एक सीधा टच देना पड़ा, जिसकी वजह से मैंने ये पट्टी लगाई। तो आप देख लें कितनी खूबसूरत shirt लग रही है, ज़बरदस्त looking, so beautiful, A one होगी। थोड़े से माइंड, माइंड का इस्तेमाल करें और देखें, चीज़ अगर खद्दर से खद्दर भी कपड़ा हो ना, अगर आपकी सिलाई अच्छी हुई हुई है ना तो वो ए वन लुक लगती है, आंखों को वो अच्छा लगता है, देखने वाले की नज़र कहती है कि वाह क्या ज़बरदस्त सूट पहना हुआ है, कितनी ज़बरदस्त उसकी फिटिंग है, Stitching है, कितनी ज़बरदस्त। तो ये चीज़ें सबसे मेन चीज़ होती है। कपड़ा आपका कैसा कैसा भी हो, लेकिन उसकी सिलाई अच्छी होनी चाहिए। इसीलिए मेरी कोशिश है कि मैं आपको इस तरह से आइडियाज़ दूं कि आस्ता आस्ता सिंपल तरीके से ऐसे बताऊं कि आप लोगों को वो चीज़ समझ आए और आप लोग उसे सही तरह से ज़हन नशीन कर सकें। और हर काम के करने के लिए प्रैक्टिस सबसे मेन चीज़ होती है। अगर आप प्रैक्टिस में कोई चीज़ नहीं लाएंगे तो कभी भी बंदा परफेक्ट, परफेक्ट तो खैर हो, हो भी नहीं सकता। जब तक प्रैक्टिस करते हैं, करते रहेंगे तो वो उसमें हाथ में नीटनेस आती रहती है। और जहाँ आप प्रैक्टिस ख़त्म कर देंगे आपकी नीटनेस जो है वो ख़त्म, ख़त्म हो जाएगी। प्रैक्टिस की वजह से ही सिलाई भी में भी सफाई होती है। तो इस, इन सब के लिए ज़रूर है कि आप मेरे चैनल को बार बार, मेरी वीडियोस को बार बार देखें और सबसे बड़ी बात सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने से ये होगा कि हर चीज़ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता सकूँगी। और स्टेप बाय स्टेप बताने, जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो मेरी हर नई आने वाली वीडियो भी आपके नज़र से गुजरेगी। उसमें कितने अहम पॉइंट्स होते हैं जो आपको समझ आएंगे कि कैसे करते हैं, किस तरह से कटिंग करते हैं, किस तरह से हर चीज़ को बैलेंस में रखते हैं। अब ये देखें, ये मैंने जो नीचे का पैच लगाया ये बिल्कुल देखें इसके लेवल में। ये देखें यहाँ से, ये देखें इसको मैंने पकड़ा हुआ है, ये देखें, ये देखें यहाँ से पकड़ा और ये दोनों चीज़ें बराबर मिली हुई हैं, देख रहे हैं। फिर इसके बाद ये देखें दोनों अगला पिछला दामन भी दोनों मिले हुए हैं। हाँ। जब भी हम आ, कोई भी आ, दामन वाला जिसमें दामन में print होता है या पैच लगा होता है तो दोनों अगले पिछले इक्वल होने चाहिए। ये चीज़ें सबसे मेन उस वक्त समझ आती हैं जब हम उसे इस्त्री करके रखते हैं और उसकी एक्यूरेट कटिंग करते हैं। अगर हम इस्त्री करके नहीं कटिंग करेंगे तो हमारा कोई भी कपड़ा, खासकर कोई भी ख़ास लोन, खासकर लोन जो है वो एक ऐसी है कि वो नहीं सेट होता। कॉटन तो फिर थोड़ी अकड़ी भी होती है, थोड़ी सेटिंग हो जाती है, लेकिन लॉन और रेशमी कपड़े जो होते हैं वो कभी भी सेट नहीं हो पाते। तो उनके लिए सबसे बेस्ट है कि आप इस्त्री करें। बहुत हो गई बातें जी, चलें जी, अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा।